नमस्कार, मैं मोहम्मद आसिफ और आप देख रहे हैं NEXT9NEWS। Gyanvapi masjid पे दर्शकों आज फैसला आने वाला शिवलिंग को लेकर। हिंदू पक्ष अपनी दलील रखेगा तो वहीं मुस्लिम पक्ष भी अपनी दलील रखेगा। लेकिन जरा सा समझिएगा कि फिर से इस पर तमाशा क्यों मचा और आज सुप्रीम कोर्ट पर इस पर फैसला क्या आने वाला है, इन चीज़ों को बताऊं, लेकिन उससे पहले पूरा वाक्य क्या है ये बता दूं। दरअसल इस मसले पे पुराने कई जो है दिनों से, महीनों से, सालों से चल रहा है मामला। हिंदू पक्ष अपनी दलीलें दे रहा है तो मुस्लिम पक्ष अपना दलीलें दे रहा है। दरअसल gyanvapi एक मस्जिद है जहां शिवलिंग होने का दावा किया गया है, उसी को लेकर कोर्ट में मामला चलते रहा, तारीख पे तारीख, डेट पे डेट मिलता रहा। उसके बाद होना क्या था दर्शकों, आप जानते हैं कि जो देश के हिंदुस्तान का जो मुस्लिम है, जो हिंदू है, मैं उनको बारीकी से समझता हूं, मैं उनके पास भी गया, मैं उनके करीब भी गया, मैं उनको जानता हूं अच्छी तरीके से कि उनको इन सब चीज़ों से मतलब नहीं है, क्योंकि उनको सच्चाइयों का अता पता है। लेकिन दरअसल बरगलाता कौन है? नेता। चीज़ों को घुमाता कौन है? कार्यकर्ता। और किसका? पार्टी का, चाहे वो बीजेपी हो, कांग्रेस हो, आम आदमी पार्टी हो या फिर समाजवादी पार्टी हो। यही वजह दर्शकों कि अब चुनाव का वक्त है, कई राज्यों में चुनाव है तो कई लोकसभा के भी चुनाव है, और किसी तरीके से हर मुद्दे को हिंदू मुसलमान कैसे किया जाए, मुद्दों पर मिट्टी डालने के लिए, जैसे टमाटर के दाम, प्याज, महंगाई, तमाम चीज़ों पर बातचीत न हो, इसके लिए तमाम चीज़ें की जा रही हैं। और ऐसे वक्त में आप देख रहे हैं सिर्फ डेट पे डेट फैसला कुछ आ ही नहीं रहा। क्या सुप्रीम कोर्ट आज ये फैसला कर देगा? क्या बता देगा कि मस्जिद, gyanvapi masjid में शिवलिंग है या नहीं है? क्या आज ये फैसला हो जाएगा? दर्शकों अगर हो जाएगा तो मुझे लगता है कि वाकई में हिंदुस्तान की जो मुस्लिम और हिंदू पक्ष हैं, दोनों के दोनों खुश होंगे। पूछे क्यों, मैं बताता हूँ। राम मंदिर का मामला आपको पता होगा, राम मंदिर में कितना बवाल मचा हुआ था। देखिए तमाम मुसलमानों ने इसको जो है सहयोग दिया और देखिए खुश रहे। वो अलग बात है कि राम मंदिर बन रहा है, लेकिन पाँच एकड़ में मस्जिद का अभी तक कोई जो है चर्चा नहीं हुई है। सरकार की नीयतों के पर सवाल तो खैर रहेगा ही। मेरा सवाल ये है कि देखिए उसमें सब लोगों ने किया क्योंकि देश हिंदुस्तान के अवाम हिंदू मुस्लिम नहीं करना चाहते, ये नेता करना चाहते हैं। यही वजह है कि ये तमाम तमाशा मचा हुआ है। इसीलिए मैं दर्शकों को कह रहा हूँ कि फैसला आ जाए, किसी के भी हक में भी आए, ये हमको लगता है कि हिंदुस्तान की आवाम जो है एक्सेप्ट करेगा, लेकिन नेताओं को पछता नहीं है क्योंकि उनको राजनीति रोटियाँ सेकना होता है। दर्शकों इस मसले पर आपकी क्या राय है हमें कमेंट कर जरूर बताइएगा। देश दुनिया के बाकी खबरों के लिए देखते रहे NEXT9NEWS। नमस्कार।